स्वाद अनुसार को सब्सक्राइब करें और सारे नए रसिपी अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए रमजान का पाक महीना और इस जगे का स्वादिश्ट खाना दुनिया भर से लोग इस एक महीने में दिन रात यहाँ पर जाइके के स्वाद का लोगत उठाने आते हैं सबसे बहतरीन कबाब, स्वादिश्ट श्वार्मा, टिक्के, पान, अनगिनत तरीकों के मिठाईयां और भी बहुत कुछ तो चले मुहमद अली रोड, मुंबाई दिलवाले शेक, इसका नाम जितना ज्यादा अलग और इंट्रेस्टिंग है इससे सर्व करने का तरीका और इसका टेस भी कुछ उस तरीके से ही है ये नारियल के अंदर की जितनी मलाई है उसको पहले निकाल कर उसका पेस्ट बनाया जाता है और उसके पेस्ट के साथ बहुत सारा काजू और बहुत सारा फ्रेश क्रीम के साथ ये सर्व किया जाता है This is one refreshing drink जो आपको जरूर ट्राइ करना शाहिए मुंबई और बडे मिया का रिष्टा बहुत ही ज्यादा पुराना है रमजान के महिने में मिनारा मस्जित के गली के अंदर जो बडे मिया का स्टॉल लगता है यहाँ पर मिलने वाला piping hot chicken soup और chicken के onion dishes इसका लुफ्ट उठाना कभी न भोले जलेबी और रबडी ये हम सबका फेवरेट है लेकिन क्या आपने कभी सुना है कि मावा जलेबी करके भी कुछ होता है जीहाँ मुहमद अली रोड में आपको मिले गए बुर्हानपूर की famous मावा जलेबी इसे deep fry करने के बाद एक तोब भर के शुगर सिरप में डुबाया जाता है और उसके बाद सर्फ किया जाता है जब आप इसे खाते हो जो पहला क्रिस्पी लेयर और उससे आती हुई juices मावा जलेबी इजमस्ट रहे रेश्मी चिकन बर्रा इसे पेशावरी बर्रा भी कहा जाता है इसमें चिकन के पीसेस को बहुत सारे bread crumbs में mix किया जाता है उसके बाद दो बार deep fry किया जाता है और उसके बाद एक amazing सा creamy sauce है जिसमें बहुत सारा melted butter mix किया जाता है और वो मेल्टेड बटर को ये चिकन की पीसस के उपर से लगा कर इसे सर्व किया जाता है सांद्र ये एक मेठा पकवान है जो सिर्फ रमजान के महीने में मिलता है दिखने में पेलकुल इडली की तरह होती है चावल, नारियल, शक्कर, मावा और क्रीम से बनाई जाती है और उसके पाथ बहुत सारे नट्स और ड्राइफ रूट्स के साथ इसको कार्निश किया जाता है रमजान का महीना मोहमद अली रोड ये दो चीज़े जब आप सुनते हो तो पहला चीज जो हमारे ध्यान में आता है वो है बड़े तवे पर बनने वाला एकदम बड़ा मालपुआ अंडे से बनने वाला ये मालपुआ जिसके अंदर जाफरान भी होती है चिक्किन, मटेन, टिका, तंदूरी ये सारी चीज़े खाने के बाद जब आपका सुबान कुछ मीठा चाता है तो इधर उधर देखने की ज़रूरत नहीं है मालपुआ और उसमें पढ़ने वाली रबड़ी शाम से लेकर सुबा तक सारी रात ये पूरी सडक लोगों से और स्वादिश खाने के पधार्तों से भरी रहती है ये पूरा महिना, ये रमजान का महिना